नमस्कार साथियों। साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस समय मार्केट में तेलों के दाम लगातार बढ़ रहे हैं, चाहे वो कोई भी तेल हो, सभी के दाम आसमान छू रहे हैं। साथियों, ऐसे में प्रश्न आता है कि आरसीएम ने भी अपने तेलों के दामों को बढ़ाया है। जी हाँ, आरसीएम का जो राइस ब्रान oil आता है उसके भी दाम लगातार बढ़ रहे हैं। लेकिन आपने देखा होगा कि आरसीएम हमेशा तेलों का दाम बाद में बढ़ाता है और मार्केट में वो पहले ही बढ़ चुके होते हैं। तो ये सिलसिला अभी भी जारी है और शायद निकट भविष्य में भी आपको तेलों के दाम बढ़ते हुए नजर आए। लेकिन ऐसे में बात आती है कि बहुत से लोगों का ये फीडबैक आता है या हमारे पास कमेंट आता है और पूछते हैं कि भाई ऑनलाइन मार्केट, चाहे वो फ्लिपकार्ट हो, अमेजन हो या फिर कोई ऑफलाइन जैसे कि विशाल मेगा मार्ट या ऐसी कोई बहुत सी ऐसी संस्थाएँ हैं या फिर डील शेयर, ऐसी बहुत सी संस्थाएँ हैं जहाँ पर कि काफ़ी सस्ते oil मिल रहे हैं। तो साथ ही मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर विशेष तौर पे बताना चाहूँगा कि आप देखेंगे कि जो मार्केट में रेट बढ़ रहे हैं वो सरकार की जो अभी टैक्स बढ़ाया है इसमें 22 परसेंट, उसकी वजह से ये सभी ऑयल्स में रेट बढ़ रहे हैं। और ऐसी कंडीशन में आरसीएम ने भी अपने रेट्स को बढ़ाया है। लेकिन आप देख पाएंगे कि अगर मैं मार्केट की बात करूं तो आप देख पाएंगे कि इस समय अगर होलसेल रेट की मैं बात करूं तो होलसेल जो सरसों का दाना है, यानी कि जो सरसों है, वो लगभग सात सौ रुपये क्विंटल है, यानी कि सात सत्तर रुपये के जी के हिसाब से वो पड़ता है। और अनुमान है कि लगभग तीन किलो सरसों से एक किलो सरसों oil प्रोड्यूस किया जाता है। अगर बात करूं इस समय कॉस्टिंग की तो लगभग तीन किलो की अगर मैं बात करूं तो जो सरसों की होलसेल कॉस्टिंग है वो पड़ गई दो सौ दस रुपये, ये होलसेल रेट है। और अगर मार्केट में वही तेल अगर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे कहा जाता है कि 120, 130, 140 में अभी भी, जहां की मान्यता है कि लगभग लगभग तेल 180, 90 या 200 के अराउंड पहुंच चुके हैं रेट। और ऐसी कंडीशन में भी अगर आप देखेंगे कि कुछ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे 120-30 रुपए पे भी ये तेल बेचा जा रहा है या 80, 90, 100 के अराउंड भी बेचा जा रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि वो क्या तेल हो सकता है। क्या आप समझ सकते हैं कि क्या इनमें से कोई भी मैन्युफैक्चरर है? ये सभी सभी मीडिएटर हैं और सभी का इसमें मार्जिन जुड़ा हुआ है। और मार्जिन के बाद अगर आपको कोई प्रोडक्ट इतना सस्ता दिया जा रहा है तो आप यकीन मानिए वो प्रोडक्ट सही नहीं हो सकता किसी भी मायने में, क्योंकि उसकी कॉस्टिंग भी उस लायक नहीं रहती है। अगर देखा जाए तो सरसों के हिसाब से अगर एक कंपनी, एक मैन्युफैक्चरर भी किसी को मैन्युफैक्चर करता है सात सौ रुपये क्विंटल के हिसाब से अगर कोई तेल का प्रोड्यूस करता है और दो सौ दस रुपये कॉस्टिंग आती है, मैं मानता हूँ कि वो होलसेलर है, बहुत एक मैन्युफैक्चरर है, उसकी कॉस्टिंग कम होती है, तो उसको मैं मान के चलता हूँ कि वो खल इत्यादि को बेच भी देता है तो वो लगभग लगभग 180 या 170 के अराउंड उसको हो सकता है वो मार्केट में उसको प्रोड्यूस करने के पर पड़ता हो या एक सौ साठ रुपये पड़ता हो। लेकिन उसके बाद आ जाती है कॉस्टिंग एडवर्टीजमेंट की, उसके बाद कॉस्टिंग आ जाती है होलसेलर की, स्टॉकिस्ट की, रिटेलर की, सभी लोगों के मार्जिन इसमें जुड़े हुए हैं। उस मार्जिन के बाद भी अगर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म या ऑफलाइन प्लेटफॉर्म पर एक सौ बीस तीस रुपये का अगर आपको ये तेल दिया जा रहा है तो आप यकीन मानिए आप तेल नहीं खा रहे हैं, आने वाले फ्यूचर के लिए बीमारियों को दावत दे रहे हैं। साथियों, इसलिए सतर्क रहें, सतर्क रहें, सजग रहें और अच्छे तेलों का ही सेवन करें जो आपके स्वास्थ्य को कोई गंभीर परिणाम ना पहुंचाए और आप स्वस्थ रहें। तो राइस ब्रेन oil की अगर मैं बात करूं तो आरसीएम का राइस ब्रेन वर्ल्ड क्लास है, वर्ल्ड में सबसे बेस्ट है और सबसे बड़ी बात यह है कि ये दुनिया का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरर है, जिस कंपनी से, जिस एपी ऑर्गेनिक जो कि पंजाब धुरी से प्लांट से ये प्रोड्यूस होता है ये राइस ब्रेन oil, ये वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग है, वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है जो दुनिया के बड़े-बड़े विकसित देशों को अपना तेल यहाँ से इंपोर्ट एक्सपोर्ट करता है। तो आप समझ सकते हैं इसका तेल अमृत है। आप इसको छोड़कर अगर कोई भी अन्य तेल मार्केट से ले रहे हैं और बहुत ही कम दामों पर लेने की अगर आप कोशिश कर रहे हैं, एक ही ब्रांड का तेल कहीं पर बहुत ज़्यादा रेट पर है और कहीं बहुत ज़्यादा कम रेट पर है, तो आप सावधान रहिए, क्योंकि कोई भी मीडिएटर अगर इतना ज़्यादा डिस्काउंट देकर आपको दे रहा है जिसमें उसका मार्जिन शामिल है, तो वो तेल क्या हो सकता है आप खुद समझदार हैं। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप कौन सा तेल यूज़ करते हैं और क्या आप भी इस तरह सस्ते तेलों के प्रति ज़्यादा जागरूक रहते हैं, ज़्यादा ललायत रहते हैं, तो भविष्य में क्या-क्या संभावनाएं, क्या-क्या संभावित बीमारी आपको हो सकती है उन तेलों के माध्यम से। तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और ऐसी हेल्थ से जुड़ी जानकारी के लिए देखते रहिए हमारे चैनल को। धन्यवाद।